राधा का विवरण पूरे आपको इसमें BhagawadaPurana में मिलेगा। नहीं, राधा का विवरण आपको mahabharata में मिलेगा। वैसे तो मैं आपको बता दूं।
कुछ लोग अज्ञानतावश यह कहते हैं कि किसी भी प्रामाणिक शास्त्र में राधा का जिक्र नहीं है। तो मैं आप आज कुछ महापुराण जो स्वयं वेदव्यास ने लिखा था 1500 बिफोर क्राइस्ट में, उनमें से राधा का जिक्र देखूंगा। मेरे पास सारे महापुराण तो नहीं है, जो हैं उनमें से ही मैं पढ़ूंगा। तो सर्वप्रथम मैं पढ़ूंगा mahabharata खिला भाग हरिवंश महापुराण विष्णु पर्व 20.33। हा हेति कुर्वतस्य प्रहष्टास्ता वरागनाः जगृहुर्निःसृतां वाणी नामना दामोदरे रिताम। अर्थात जब वे राधे, हा राधे, हा व्रज गोपियों इत्यादि कहकर उन्हें पुकारते, उस समय उनका आह्वान सुनकर वे गोप सुंदरियां हर्ष से खिल उठती थीं। यहां पर राधे अर्थात राधा का जिक्र है। अब दूसरा पढ़ूंगा देवी महापुराण 9.4.57। तेनैव तपसा दृष्टा भुवि वृंदावने वने कथिता पंचमी देवी सा राधा च, च प्रकीर्तिता। अर्थात किंतु अंत में तप के बल से वृंदावन के कानन में जिनका दर्शन पाकर कृतार्थ हुए, हे वत्स, जिनका दर्शन प्राप्त करने में समर्थ न हुए नारद, वह यही पांचवी प्रकृति है, इसको राधा नाम से निर्देश करते हैं।
अब मैं पढ़ूँगा ब्रह्मवैवर्त महापुराण Krishna जन्म खंड पूर्वार्ध two five thirty thirty one thirty five. ये सारे चैप्टर्स, ये सारे अध्याय राधा को समर्पित हैं। उसी तरह उत्तरार्ध 69, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 110, 111, 127, यहाँ पूरा का पूरा अध्याय ही राधा को समर्पित है। पूरा अध्याय तकरीबन हजार श्लोकों का है ये सारा मिसाल। तो उसमें से सिर्फ मैं अध्याय का नाम पढ़ूँगा, उसमें ही राधा का जिक्र होगा। जैसे जिसलिए विष्णु गोप के वेश में गोकुल आए तथा राधा गोपी हुई, वह कारण बताया। राधा ने श्रीधामा और नारद ने श्रीदामा और राधा के कलह के बारे में पूछा। रत्न मंडप में विरजा पर आसक्त श्री कृष्ण के बारे में सखियों से सुनकर कुपित हुई राधिका रत्न मंडप में गई। राधा का नाम सुनते ही श्री हरि अदृश्य हो गए और डर से विरजा ने प्राण त्याग कर नदी का रूप धारण कर लिया। राधा के मंदिर तथा उसके सोलह द्वारों का वर्णन, राधा के भीतरी महल में देवताओं का गमन, राधा मंदिर का वर्णन, राधा मंदिर में देवताओं द्वारा श्री कृष्ण के तेज स्वरूप का दर्शन, ब्रह्मा, शंकर और धर्म द्वारा श्री कृष्ण की स्तुति, उस स्तोत्र के पाठ का फल कथन। राधा के पूछने पर कृष्ण ने अष्टावक्र का इतिहास बताया। पुनः राधा के प्रश्न करने पर कृष्ण ने ब्रह्मा के शाप का कारण बताया। वहां प्रसंगवश राजा सुचंद्र का वृत्तांत कहा। विरहातुर मोहिनी की अवस्था का वर्णन, मोहिनी का व्रत एवं उसके द्वारा कामदेव की स्तुति। राधा और कृष्ण के संवाद रूप में ब्रह्मा और भारती का उपाख्यान। राधा और कृष्ण की क्रीड़ा का वर्णन। राधा स्तोत्र, राधा और उद्धव का संवाद, उद्धव द्वारा राधा की प्रार्थना और गोपियों का संभाषण, राधा के प्रति उद्धव के संसार सागर से पार उतारने की याचना, राधा द्वारा उद्धव को संसार से पार उतरने का उपाय कथन तथा काल गति का निरूपण, उद्धव को राधा द्वारा ज्ञानोपदेश, उद्धव द्वारा राधा भक्ति का वर्णन, उद्धव के चले जाने के बाद राधा की शोकावस्था।
राधा और यशोदा का संवाद। राधा द्वारा यशोदा को भक्ति ज्ञान का उपदेश, अपने नाम की व्युत्पत्ति का कथन। राधा और कृष्ण का श्रृंगार, कृष्ण का व्रजवासियों को दर्शन। कृष्ण द्वारा कली युग के देवों का निरूपण और राधा आदि गोपियों का गोलोक गमन। तो ये था BrahmavaivartaPurana, जो कि पूरा का पूरा राधा को समर्पित है। उसके बाद मैं पढ़ता हूं शिव महापुराण रुद्र संहिता युद्ध कांड 31.11। रक्षकोऽहं सदा प्रीत्या सुभद्रं वो भविष्यति मदिच्छयाखिलं जातमिदं सर्व न संशयः। मैं तुम सबका रक्षक हूं, तुम सबका कल्याण होगा, इसमें संदेह नहीं है। यह सब मेरी इच्छा से ही हुआ है। स्वस्थानं गच्छं त्वं सार्ध राधया पार्षदेन च दानवस्तु भवेत् स्वयं भारतेत्र न संशय। राधिका और पार्षदों के सहित अपने स्थान को जाओ, वह निस्संदेह भारत में दानव होगा। अर्थात इतने सारे प्रमुख, तकरीबन एक दो तीन चार प्रमुख महापुराणों में राधा का जिक्र बिल्कुल है। तो जितने भी लोग ये कहते हैं कि राधा का जिक्र किसी महापुराण में नहीं है, वह गलत है। इसके अलावा स्कंद पुराण, लिंग पुराण, वाराह महापुराण, मत्स्य महापुराण, नारद महापुराण और gargasamhita में भी राधा का जिक्र है और अन्य वैष्णव ग्रंथों में, इतर ग्रंथों में भी है। इसके आगे के भाग में मैं देखूंगा कि श्रीमद् भागवत महापुराण में कैसे राधा का अप्रत्यक्ष वर्णन है, प्रत्यक्ष वर्णन भी है राधा के नाम से, और उनके दूसरे डाक नाम से भी संबोधन किया हुआ है। ओम हनुमते नमः। अब इससे पहले कि मैं भूल जाऊं, मैं एक और उदाहरण देखना चाहूंगा, वह है मत्स्य महापुराण 13.38। तो श्लोक कुछ ऐसे है। शिव कुंडे शिवानंदा नंदिनी देवी का तटे रुक्मिणी द्वारका वत्यांग द्वारवत्यांग तू राधा वृंदावने वने। अर्थात द्वारकापुरी में रुक्मिणी और वृंदावन में राधा हूँ, यानी रुक्मिणी की तरह ही वृंदावन की देवी राधा शक्ति स्वरूपा है, यह देवी खुद मत्स्य महापुराण में कह रही हैं। तो इससे और बड़ा क्या प्रमाण दे सकता हूँ महापुराणों में राधा के प्रत्यक्ष वर्णन का। ओम हनुमते नमः।